University से अगर आपने कोई डिग्री ली है, चाहे वो back date degree ही क्यों हो, और अगर University ने उसका आरटीआई से जवाब दे दिया है तो Student को अब क्या परेशानी हो सकती है, आज हम वो सभी बातें करेंगे इस वीडियो के माध्यम से और हम आपको बताएंगे उन सभी सवालों के जवाब जो आप जानना चाहते हैं। दोस्तों, काफ़ी दिन से आपके सवाल जो लगातार हमारे सामने आ रहे थे, आज हम उन्हीं सवालों के जवाब लेकर आपके सामने उपस्थित हुए हैं और आज हम आपको बताएंगे उन सभी सवालों के जवाब। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel education for Bharat में। जैसा कि आप सब जानते हैं, हमारा उद्देश्य है आपको कानून व शिक्षा की सही जानकारी देकर आपको अवेयर करना, आपको जागरूक करना। दोस्तों, आज हम आपके वो सवालों के जवाब देंगे इस वीडियो के माध्यम से जो लगातार आप हमारे से कर रहे थे। आप लोगों के सवाल थे कि सर, हमने किसी भी University से कोई डिग्री ली है, चाहे वो back date degree ही क्यों हो, और उस डिग्री को अगर University ने Verify कर दिया तो हमें कोई प्रॉब्लम होगी या नहीं। तो दोस्तों, आज हम उसी की चर्चा इस वीडियो में करेंगे और आपको बताएंगे उस सवाल का जवाब जो आप जानना चाह रहे थे। लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आपको एजुकेशन व कानून की नई नई जानकारी मिलती रहे। दोस्तों, आपका एक सवाल था कि सर, हमने किसी भी University से कोई डिग्री ली है, चाहे वो डिग्री बैक डेट ही क्यों ना हो, या फिर आपने किसी कंसल्टेंट या फिर किसी एजेंट के माध्यम से आपने डिग्री ले ली और आप University में स्वयं उपस्थित होकर वहां से डिग्री या उसके साथ कोई भी सर्टिफिकेट या फिर जैसे कैरेक्टर सर्टिफिकेट, माइग्रेशन आप University में उपस्थित होकर लेके आए हैं और आपको उसकी एवज में University ने जो फीस ली थी उसके रसीद आपको नहीं दी और आपने जब आरटीआई लगाई या फिर University से उन दस्तावेजों को Verify करा लिया है, University ने भी आपके उन सभी दस्तावेजों को Verify कर दिया है, तो Student को बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। स्टूडेंटों के दिमाग में एक सवाल था कि सर, अगर Verify कर दिया, University ने जवाब दे दिया और अगर बाद में University उस डिग्री को मना कर दे, डिनाई कर दे, तो सर हमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं होगी। तो दोस्तों, आज हम वही बताने वाले हैं। अगर आपने किसी भी University से अगर कोई दस्तावेज लिए हैं, उन दस्तावेजों को लेने के बाद आपने जब University में जरिए आरटीआई या फिर कोई वेरिफिकेशन प्रोसेस के जरिए आपने Verify करा ली है और आपको University ने उसके बदले में अपने लेटर पैड पे या फिर कोई भी जो उनका एक लीगल प्रोसेस है उसके जरिए आपको वेरिफिकेशन दे दिया है, तो अब आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है, आप बिल्कुल सेफ हैं।
जब भी University कोई स्कैम में आएगी या फिर University के ऊपर ऐसी कोई कार्रवाई होगी फर्जीवाड़े को लेकर, तो आप लोग उस जो सर्टिफिकेट या फिर आपको जो डॉक्यूमेंट उन्होंने वेरिफिकेशन के बाबत दिया है उसे आप दिखा सकते हैं उन एजेंसियों को, या फिर आप कंप्लेंट दायर करा सकते हैं उस University के खिलाफ, और साथ ही आप University को क्लेम भी कर सकते हैं। आज हम उसी की विस्तृत चर्चा करेंगे, आपको बताएंगे कि क्लेम क्या होता है और किस प्रकार किया जाता है, या फिर University अगर आपके दस्तावेजों को डिनाई करती है, मना करती है, तो आप उसके ऊपर क्या कार्रवाई कर सकते हो। दोस्तों, यह बात बिल्कुल अच्छे से समझ लें, अगर आपके पास कोई भी University से लिए हुए दस्तावेज अगर Verify हो गए हैं, चाहे वो आरटीआई के द्वारा हुए हों या फिर उनके वेरिफिकेशन प्रोसेस के द्वारा, और University ने मान लिए हैं कि वो दस्तावेज उसी के हैं, तो अगर बाद में या भविष्य में कभी University उन दस्तावेजों को मना करती है तो आप उसके खिलाफ 420, 467, 468, 120 बी के तहत उनके ऊपर कार्रवाई कर सकते हो, उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज करा सकते हो। और दोस्तों, मुकदमा दर्ज कराने के साथ साथ आप सिविल न्यायालय के जरिए आप क्लेम कर सकते हो University को, अगर University आपके दस्तावेजों को मना करती है। इसीलिए हम आपको हमारे हर वीडियो में बताते हैं कि आप आरटीआई से Verify ज़रूर करा लें। मुझे पता है दोस्तों, आरटीआई से Verify University एकदम नहीं करेगी। University आरटीआई से वेरिफिकेशन करने से बचने के लिए नए नए बहाने ढूंढती रहती है। उन्हें पता है कि अगर University ने स्टूडेंट की डिग्री को Verify कर दिया और बाद में वो डिग्री अगर फर्जी हो जाती है तो वो University पर क्लेम कर सकता है और वो इतनी धनराशि मांग सकता है जो University कभी दे भी नहीं सकती, क्योंकि स्टूडेंट का कैरियर अगर University ख़राब करती है तो हमारे कानून के अंदर, हमारे भारतीय कानून के अंदर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि जो व्यक्ति गुनाह करेगा उसकी सज़ा भी उसे ही मिलेगी। अगर University ने आपके साथ कोई गुनाह किया है तो उसकी सज़ा का हकदार भी University ही होगी। इसीलिए हम आपको बार बार अवेयर करते हैं कि आरटीआई अगर आपका जवाब मिल गया तो आपको अब घबराने की आवश्यकता बिल्कुल भी नहीं है। अब घबराने की बारी University की है और इसी चीज़ से बचने के लिए University आपको आरटीआई का जवाब सीधे तौर पर नहीं देती, आपको फॉलो करना पड़ता है आरटीआई का वो संपूर्ण प्रोसेस। दोस्तों, एक चीज़ समझना कि जब आप फर्स्ट आरटीआई लगाते हो तो आपको उसका जवाब नहीं देगी, आपके सामने तरह तरह के बहाने बना देगी, हम आरटीआई एक्ट के अंदर नहीं आते, हम जवाब नहीं देते। और जो फर्स्ट अपील होती है वो भी University के अंदर ही की जाती है, इसलिए हो सकता है फर्स्ट अपील के अंदर भी आपको जवाब नहीं मिलेगा। लेकिन दोस्तों, फाइनल जो अपील होती है वो गवर्नमेंट ऑफिस में होती है, स्टेट कमिश्नर के वहाँ होती है। गवर्नमेंट का एक ऑफिसर होता है, वहां अगर आपकी आरटीआई पहुंचेगी तो 100% आपका जवाब मिलेगा। आपको जवाब अगर नहीं भी मिलता है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, कम से कम आपने पूरा प्रोसेस फॉलो किया, यह चीज़ तो सामने आएगी। तो दोस्तों आपको आज जो हमने बताया है शायद आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपको हमारे द्वारा दी हुई जानकारी अगर अच्छी लगती है तो हमारे वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर करना, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, ताकि हम आगे जो भी जानकारी लेकर आएँ तो वो आपको समय समय पर मिलती रहे। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।